सियासत में कहते हैं कि दिल्ली का रास्ता यूपी से होकर जाता है, लेकिन जब यूपी में ही घमासान मचा हो तो असर पूरे देश में होना तय है। जहां पिछले महीने भर से भाजपा में मठ के महाधीश खुद को बैकफुट पर आया हुआ महसूस कर रहे हैं, तो डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने अपने ही सीएम के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। दूसरी ओर सपा प्रमुख akhilesh yadav ने केशव प्रसाद मौर्य पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि केशव जी दिल्ली के मोहरे हैं, वो दिल्ली के Wi-Fi के पासवर्ड हैं। दिल्ली वाले किसी से मिल रहे हैं तो लखनऊ वाले भी मिल रहे हैं। आप दिल्ली के Wi-Fi का खेल देखते रहिए। योगी सरकार पर हमला बोलते हुए अखिलेश ने कहा कि यूपी में पुलिस ही पुलिस को पकड़ रही है। यूपी की नौकरशाही में एक ही जाति के अधिकारी का दबदबा है। सपा चीफ ने कहा कि जब हम सदन में सवाल उठाते थे तब ये कहते थे प्रदेश में जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है। लॉ एंड ऑर्डर के सवाल पर सरकार दावा करती रही। उन्होंने कहा, हम सुन रहे हैं कि BJP नेता कह रहे हैं कि प्रदेश में ऐसा भ्रष्टाचार नहीं देखा। मुख्यमंत्री खुद इस बात को स्वीकार कर रहे हैं, कई विभागों में दलाली चल रही है। सपा विधायक संग्राम सिंह ने सदन में रखा था, ये एक जगह का खुलासा है, हर जिले में ये हाल है। अखिलेश ने आगे कहा कि लखनऊ में भी एक हत्या हुई है, उसमें कौन लोग बचा रहे हैं, खुलासा नहीं होने दे रहे। मेरे पास फाइल है पूरी, उस हत्या में BJP के लोग शामिल हैं। कानपुर में दबंगों ने मुसलमानों से करोड़ों रुपए वसूले, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अखिलेश ने कहा कि जब हम सत्ता में थे तो जातिवाद का कहते थे, इस सरकार में क्या है। मुझ पर माई यानी मुसलमान यादव का आरोप था। खुशी है पीडीए ने माई को हरा दिया। वहीं केशव प्रसाद ने भी akhilesh yadav के बयान पर करारा जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का मोहरा बन चुके सपा बहादुर akhilesh yadav भाजपा को लेकर गलतफहमी पाल रहे हैं। अति पिछड़ों को निशाना बनाने, अपमान करने की जगह सपा को समाप्त होने से बचाने पर ध्यान दें। भाजपा 2027 में 2017 दोहराएगी। कमल खिला है, खिलेगा, खिलता रहेगा। पल्लवी पटेल और सीएम योगी की मुलाकात पर जब अखिलेश से सवाल पूछा गया तो वो जवाब देने से बचते हुए नजर आए और akhilesh yadav ने कहा कि कोई किसी से भी मिल सकता है, हम सदस्य पर कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। पल्लवी पटेल ने पिछले विधानसभा चुनाव में डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को हराया था, तब वो akhilesh yadav के साथ थी। पल्लवी पटेल मोदी सरकार में मंत्री अनुप्रिया पटेल की छोटी बहन है।
दोनों बहनों के रिश्ते 36 के हैं। अनुप्रिया की पार्टी अपना दल यूपी में BJP की सहयोगी पार्टी है। लोकसभा चुनाव तक पल्लवी पटेल akhilesh yadav के साथ थी, लेकिन बाद में दोनों के संबंध खराब हुए। पल्लवी पटेल अब ओवैसी के साथ गठबंधन में हैं। पल्लवी पटेल और उनके पति पंकज निरंजन ने सीएम योगी आदित्यनाथ से 24 जुलाई को उनके घर पर मुलाकात की थी। सीएम योगी आदित्यनाथ दिल्ली आ रहे हैं। वो पीएम मोदी और जेपी नड्डा से मुलाकात करेंगे। इस पर akhilesh yadav ने कहा कि मुख्यमंत्री दिल्ली और लखनऊ का बैलेंस बनाने के लिए मिल रहे हैं। कुछ दिल्ली का झगड़ा है, मुझे नहीं पता है।